स्वागा शाता पाई हाई हावीलाई और लाइ डिपलोमा इन्जियो मेतिक इंजिनियरिंग को बारे में जनकाया देशू सा चाते डिपलोमा इन्जियो मेतिक इंजिनियरिंग गरना को लाई कती बहसी लाग चा eligibility के के पुदा गरनों पर चा admission criteria के के होना सक्छा कुंकुन ऑपडाना सक्कीन्हा गोलेज्त कंथा नौकुन जब गर में जारी लिए इदेन्हिए धेल्पां न में जोन्ती के इन्जीनियर इंजेनिय Шill सीस्ट्यू और में मतार एंज्ट्याएवटल विनुट्रीक्शण सब्ससक्राइब Safe Learn इसलाइ अध्यान गर्नु लाइण जियोमेटिक इंजीनियरिंग भननेंछ जियोमेटिक इंजीनियरिंग गर्ना को लाइग तापईल्य तीन बर्षा लागछा तीन बर्षा माशव अटा सेमेस्टर हुनचा हर एक सेमेस्टर six month को हुन। रवर्ट कुरा गरूंग एलेजिबलीटी को तपाईले Compulsory Mathematics मा, Compulsory Science मा, Minimum मा C-Grade लायक होनु परछा, SEE को रिजल्ट मा, and English मा, Minimum मा तपाईले D-Plus लायक होनु परछा यदि तपाई T-SLC गरनु भागो छवने Geometric Engineering बाट तपाईले Minimum मा 66.68% लायक होनु परछा And now talking about admission criteria, तपाईले CTEBT ले conduct गरेको intrinsic exam pass गरनु परने हुँँछा रवर कुन-कुन document submit गरनु परछा, तपाईले SCEE pass certificate submit गरनु परने हुँछा character certificate submit गरनु परने हुँछा, रवर citizenship certificate तपाईले समिट गरनु परने हुँछा गर्खा Polytechnic Institute that is GPI जुन गर्खा माँचा हनुमान नगर Polytechnic Institute जुन सब्तरी माँचा जीब राज आश्रित Polytechnic Institute जुन गुल्मी माँचा कनकाई Polytechnic Institute जुन जापा माँचा Land Management Training Center जुन धुली खेल माँचा मदन आश्रित Memorial Technical School जुन काठमांडु माँचा माहा नगर Mult technical institute जुन बिर्खानगर माँचा नेपाल बनेपा Polytechnic Institute जुन बनेपा माँचा निर्मल नमा Polytechnic Institute जुन भर्धि बास माँचा School of Geometrics जुन काठमांडु माँचा स्रिरि सेकेंडरी स्कूल कामला माई जुन कामला माई माँचा रवा हरेक सेमेस्टर मा कट्रीव ओता सब्जेक्ट रा कुणकुण सब्जेक्ट पर्नू पर्ने हुँँछ सब्सक्राइब करें इकजाम दीना पाओ छाकी पाओ देन त्यों क्वेश्चन तपाई को मनमा हुना सक्छा फेरी तपाई एकजाम दीना सक्णु फेर नीदा हुनचा एकजाम दीना सक्णु उनचा तपाई लाए six years भित्रा माँ पास गरनुपार्ने हुनचा